स्वागत है आपका Aaj Ki Chaye पे। कल आपने देखा ही होगा प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है Ankita के लिए। अरे सॉरी, Ankita के लिए नहीं थी, वो बड़ी एक तरफा लग रही थी, बट ठीक है भैया, आप पसंद करते होंगे जैसे ऑडियंस पसंद कर रही है ना Ankita को बाहर। अच्छा नहीं कर रही क्या? ओके ओके, तो फॉल्स नैरेटिव कैसे चला मुझे समझ नहीं आया, पर फिर कुछ तथ्य आज आपको बताती हूँ जिससे लगता है कि ओके अब आई बात समझ। प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू हुई तो मुझे पता था कुछ सवाल Ankita, कुछ मनारा, कुछ अभिषेक, कुछ विक्की, कुछ अरुण, सबके लिए होंगे एंड Munawar के लिए भी, क्योंकि सबकी ही जर्नी कोई बहुत दूध की धुली तो रही नहीं है और हर किसी ने बहुत गलतियां करी हैं। सीज़न तेरह तक मैंने पूरा पूरा सीज़न देखा है और कभी कोई कभी कोई फेवरेट रहा है, पर इस बार मैं बोलूँगी इतनी जल्दी जल्दी फेवरेट बदले हैं। ईशा स्टार्टिंग में बेहद बुरी लगी, उसके बाद उसने अपनी गेम चेंज करी, अच्छी लगने लग गई। समर्थ, ईशा, अभिषेक की दोस्ती अच्छी लगने लग गई। फिर उसके बाद ईशा समर्थ बुरे लगने लग गए। फिर Ankita जो है अच्छे से पहले मीडियोकर, डिफेंसिव और फिर धीरे धीरे करते हुए वो इतनी रूड कंटेस्टेंट बन गई कि उन्होंने सबको मात दे दी। यही नहीं, स्टार्टिंग में Munawar कितना पसंद था, पर एक टाइम के बाद समझ में आया कि ओहो ये वुमेनाइजर है और ये टैग पब्लिक ने दिया, ट्विटर पे ट्रेंड भी करा। तो हर किसी के डायनामिक्स बदले हैं, कोई भी परफेक्ट नहीं रहा है इस जर्नी में और ऐसा भी नहीं रहा है कि हम पूरी जर्नी किसी की पसंद कर सकते हैं। पर हैरानी की बात ये थी कि जितने भी वहाँ पे मीडिया पर्सन्स आए हुए थे, जो भी जर्नलिस्ट वहाँ पे थे, उनको देख के तो ऐसा लगा कि जैसे ये जो सारे लोग हैं इन्होंने लास्ट दो हफ्तों में कोई एपिसोड देखा ही नहीं है, ये सीज़न के मिड को देख के आए हुए हैं, क्योंकि इनको दिखा ही नहीं कि कैसे Ankita ने बिहेव करा विद मनारा। बिल्कुल जी, मनारा बहुत बुरी थी, मनारा ने बहुत बुरा बिहेव करा, but let's not forget the fact कि एक टाइम के बाद Ankita अपनी सारी लिमिट्स क्रॉस कर गई थी। सिर्फ एक जर्नलिस्ट ने एक क्वेश्चन पूछा कि Ankita आपने क्या कुछ नहीं कहा, पर बाकी सारे लोग तो Ankita Ankita Ankita, ये Ankita के साथ क्या क्या हो रहा है। I am sorry, ऐसा लग रहा है कि Ankita तो बिल्कुल चुप रही है पूरे सीजन। एंड वो जो कहती हैं मैं, मैं मुन्ना से बिल्कुल दूर हो गई, मुन्ना से मेरी तो, अरे यार आप कब दूर हुए? मुझे तो एक ही चीज़ दिखी कि आप मुंह से बोल के ज़रूर दूर हुए थे, पर आप हमेशा मुन्ना मुझसे बात कर, मुन्ना मुन्ना, अरे विक्की तो उससे क्यों बात, जब आप खुद कह रहे हो कि आपके हस्बैंड विक्की और मनारा के बीच में ऐसा कुछ भी नहीं है जो कि आपको लगता है कि कुछ गलत हो रहा है, तो फिर आपको इशू क्या है? अच्छा, प्रॉब्लम क्या है कि ये मनारा को सब कुछ कह सकती है ना, हालांकि विक्की को भी ये छोड़ती नहीं है, ये तो कैमरा पे बहुत अच्छी बन रही थी देखने के लिए, बट मनारा को ये सब कुछ कह सकती है। बट जब विक्की पे बात आती है तो इन्होंने क्या बोला वो मुझे नहीं पता, अब विक्की, विक्की से पूछ लो। अरे Ankita जी, अब मनारा तो है तीसरी इंसान है ना, वो समझे ना समझे छोड़ दीजिए, वो तो है ही बुरी आपके हिसाब से। बट ये जो Vicky bhaiya है जो करते हैं कि मंकू मैं तुम्हारी मदद मंकू नहीं कर पाऊंगा, और अरे ये तो मेरी बहन है, इसकी तो मैं मदद करूंगा। तो फिर ऐसा लगता है ना that he is wrong, और उनके रॉन्ग होने की पनिशमेंट आप किसको देते हो? मनारा को। अगर वो गलत हैं, वो जा जाके बात कर रहे हैं, या तो आप कंट्रोल कर लो अपने इमोशन, या फिर अपने हस्बैंड को भी उतना ही ब्लेम कीजिए जितना आप मनारा को करती हैं। और अगर आपके हस्बैंड नहीं रुक रहे हैं तो मनारा पे सारा ब्लेम डालना बंद कर दीजिए। और बार बार मुझे ये समझ नहीं आई ये बात, इन्होंने बराबर कर दिया, चाहे मनारा जितनी बुरी रही हो, जी हाँ बिल्कुल उसने गलत किया था खानजादी के साथ, बट let's not forget कि जिन बातों पे ये कहते हैं ना ये लोग कि आयशा के लिए, खानजादी के लिए कितना बुरा बोला था, तो मैं इतना बोलना चाहूँगी Ankita जी, फिर आप ही याद करिए कि जब खानजादी चली गई थी तो आप खानजादी की दोस्त थी, वो वॉशरूम में थी, आप बाहर बैठी हुई थी और आपने सलमान को बोला नाटक करती है सलमान नाटक, तो वहाँ पे समझ में आ गया था कि आपने कैसे अपने ही दोस्त को पीछे से दगा दे दिया, because आपको ब्राउनी पॉइंट्स कमाने होते हैं। आप सल, मैंने मैंने बोला ना सॉरी, मैंने सलमान के सामने, हाँ आपने सलमान खान के सामने सॉरी बोला, पर I am sure आप सबने सुना ही होगा कि कितनी बड़ी हिपोक्रेट है Ankita. सॉरी कहने के बाद कितनी रूडली उन्होंने इमिजिएटली जैसे ही स्क्रीन ऑफ हुई सलमान गए, सॉरी रखना है रख, नहीं रखना मुझे नहीं, मुझे ड्रामा चार दिन, ड्रामा चार दिन में ख़त्म हो जाएगा। नहीं, आपको है स्ट्रेस अपने परिवार का, आपको है अपने इन लॉज का स्ट्रेस। उसमें मनारा की वहाँ क्या गलती थी? उसने उस टाइम पे कहाँ बोला था कि आप अपना सॉरी अपने पास रखो या अपने सॉरी को मत बोलो या कुछ भी ऐसा। हाँ मुझे पता है कुछ लोग कह रहे थे कि मनारा हंस रही थी एंड ऑल, बट ले जा विक्की को, विक्की फ्री है, Munawar में जो भी कुछ बोला था और सॉक्स चाट ले और क्या डांसर बोला था हमको पता है। तो मैं ये कहना चाहूँगी कि फिर इतना कुछ सुनने के बाद उसका हक हंसने का भी नहीं है। कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में हर पॉइंट पे Ankita ने मनारा को अपनी बात पूरी ही नहीं करने दी, लगातार इंटरप्ट करा है और मनारा चुपचाप सुन रही थी। बस उसने एक बार ये बोला कि आप मुझे कह रहे हो मैं गंदा बोलती हूँ, मैं गंदा बोलती हूँ, तो फिर आपने भी तो इतना कुछ बोल दिया। मेरे ख्याल से Ankita बराबर कर चुकी हैं या ज़्यादा ही कर चुकी हैं, जो कि एक आ, उस टास्क को हारने के लिए हुआ था जो सिर्फ मनारा की वजह से नहीं, मनारा, Munawar, अभिषेक और अरुण की वजह से वो हारी थी। मैं तब मानती उनकी बातें जायज़, अगर वो चारों को लगातार सुनाती तो ये होता यार चलो गुस्सा है, इन्हें खेलने का मौका नहीं मिला और ये खेलना चाहते नहीं थे, हम सबको पता है। फर्दर मोर मैं एक बात आप सबको क्लैरिफाई करना चाहूँगी। ये कह रही थी कि मुझे मुन्ना से मुन्ना से मुझे बात करनी थी, मनारा बात नहीं, तो मैं कहना चाहूँगी आपको मुन्ना से बात तो करनी थी, पर Ankita जी हम सबको पता है जो आपने बोला था ना खड़ी रह खम्बे की तरह, तो मैं आपको कहना चाहूँगी उस टाइम पे आप उससे बात नहीं करना चाहते थे। एवरीवन क्लियरली न्यू कि आपको मसाले लेने थे और उस टाइम पे वो प्रोटेक्ट कर रही थी Munawar को, क्योंकि आपके हस्बैंड लगातार उसका कभी गला पकड़ के बैठे थे, कभी जैकेटों के अंदर हाथ डाल के वो मसाले खींच रहे थे, उन्होंने कुछ मसाले निकाल भी लिए थे।
क्यों? क्योंकि वो आपका पर्सनल राशन था। तो जो सारे घर वालों का राशन था और उसमें से हज़ारों मिर्चियाँ आपने डाली सब लोगों पे, उसका हिसाब तो आपने आज तक नहीं दिया। इनका पता है वही हिसाब चल रहा है कि ਤੁਹਾਡਾ कुत्ता टॉमी, ਸਾਡਾ कुत्ता कुत्ता। तो यही बात है कि आपकी बातों को मीडिया ने, स्पेसिफिकली नयनदीप ने किस तरीके से ग्लोरीफाई करा। अ, मनारा तुम क्यों नहीं रिस्पेक्ट करती हो औरतों की, तुम्हें रिस्पेक्ट तो तभी मिलेगी जब तुम रिस्पेक्ट करोगी। तो मैं आपको बोलना चाहूँगी नयनदीप, आपके जो गले की नसें फूल रही थी, आप जर्नलिस्ट हो तो आपको जर्नलिज्म का एक रूल तो पता ही होगा। आप बिग बॉस के कंटेस्टेंट तो नहीं थे ना, आप तो एज अ जर्नलिस्ट आए हो। जिस दिन बिग बॉस के कंटेस्टेंट बन के आओ उस दिन नसें फुला के बोलना समझ में भी आए। एज अ जर्नलिस्ट आपका जो दायित्व है वो ये है कि आप अपनी पर्सनल बायस असाइड रख के बोले। ये जो है हर इंटरव्यू में जब ये Ankita का इंटरव्यू लेते हैं तो ये कहते हैं she is like my family. तो if she is like your family then here in if you are taking her side, तो फिर आप कैसे एक न्यूट्रल जर्नलिस्ट हुए? तो आपका यहाँ आना ही नहीं बनता था, फिर तो घर वालों को बुला लेते। नयनदीप के साथ साथ बाकी सबके लिए भी बोलूँगी जिन्होंने ये क्वेश्चन पूछा था, मुझे उनका नाम नहीं पता, कि अभिषेक आप हमेशा कहते हो पर्सनल मत जाओ, पर्सनल मत जाओ, बड़ा पर्सनल जाते हो, या फिर वो जो मनारा के लिए झूठा एक नैरेटिव लेके आई थी कि उन्होंने वो बात बोली जो एक्चुअली में समर्थ ने बोली थी, थैंकफुली बिग बॉस ने हाईलाइट करा कि वो गलत बोल रही हैं। इन सब के लिए बोलूँगी कि आप जो होते हैं जर्नलिस्ट जो होते हैं वो जनता की वॉइस, जनता के ओपिनियन को सामने रखने के लिए होते हैं, अपना पर्सनल बायस या फिर जो पर्सनल एजेंडा है उसे सामने रखने के लिए नहीं होते हैं। हाँ, हो सकता है कि आपको जेन्युइनली कुछ गलत लगा हो, पर मेरा सवाल इतना ही है कि अगर आप बाकियों से सवाल पूछते हैं जो कि कहीं ना कहीं Ankita के हित में जाता है या फिर Ankita पे अत्याचार को हाईलाइट करता है, तो वहीं दूसरी ओर जब यही बातें लास्ट दो हफ्ते में हुई हैं, जहां ईशा, आयशा, Ankita, Vicky bhaiya सब बैठ के क्या बात कर रहे थे कि ये जो बच्ची है ये, अ, सगी है या सौतेली है, तो फिर आयशा ने बोला ये तो जो भी बात बोली नाजायज़ वाली, गलत बात है ऑफ कोर्स, बट ये बात किसी ने नहीं उठाई। आयशा ने एक, अ, क्लैरिटी देने के लिए बोला है कि भैया मैं तो ईशा की बात कर रही थी, वैसे ईशा के लिए भी क्यों बोला देखा जाए, बट हम सबको पता है कि वो बात बाद में कंफर्म हो गई that it is for Mannara, क्योंकि फिर आयशा ने क्या बोला था, अ, जब Ankita ने पूछा कि ये पेट में से आऊँ आऊँ करके बोल रही थी, हम सबको पता है थोड़ा सा एक्सेंटेड हिंदी है मनारा की, ज़्यादा एक्सप्रेशन वो बनाती हैं, तो फिर आयशा ने बोला हाँ पेट में से ही ऐसे बोलने लग गई थी। इतनी बड़ी बात उस टाइम पे भी कोशिश करी है मिताली दीदी जो मनारा की, अ, बहन है उन्होंने उठाने की इस बात को, बट इस बात को तो ऐसे दबा दिया गया, इस बात का जिक्र भी नहीं करा गया, कोई क्लैरिफिकेशन भी नहीं ली गई। नहीं चलिए मैं मानती हूँ ईशा के लिए बोला था, बट उस टाइम पे जर्नलिस्ट एक बार तो ये सवाल कर सकते थे ना, क्लैरिफिकेशन उस टाइम पे मिल जाती, या फिर Ankita जो हाँ मैंने कब बात, सोचिए Ankita वाज डिनाइंग कि ये बात भी हुई है। वहां पे ऐसा लगता है कि कहीं वो मुहावरा सेट तो नहीं बैठ रहा कि चोर की दाढ़ी में तिनका, तो वहाँ पे हमें थोड़ा समझना पड़ेगा कि वो जब एकदम ये डिनाई कर रही हैं, जबकि ये बात काफ़ी लंबी कॉन्वर्जेशन चली है, पूरी एक शाम पूरी एक रात, जहाँ आयशा किसी की मम्मी बन के प्रिटेंड कर रही थी और भद्दे सी भद्दी बातें बोल रही थी, ईशा के लिए हो या मनारा के लिए हो या किसी के लिए भी हो, खेल खेल में भी ऐसी बातें मुँह से पता नहीं कैसे आयशा के निकल गई। बहरहाल इतना ही बोलूँगी कि हर तरफ से सवाल आने चाहिए थे, for and against Mannara, for and against Ankita. But यहाँ पे मनारा के लिए एक परसेंट आए जो मनारा के हित में थे, Ankita के लिए निन्यानवे परसेंट उनके हित में आए। अब यहाँ पे आप बोल रहे होंगे कि अरुण के लिए तो कोई सवाल ही नहीं आया, ठीक है, वहाँ समझ आता है, वो दिख नहीं रहे उतने, है ना। पर जब हम ये देखते हैं कि सारे ही लोग जो हैं वो Vicky bhaiya आप बड़े रेड फ्लैग हैं, अच्छा नहीं Vicky bhaiya तो रेड फ्लैग हैं, वो बुरे हैं, वो ऐसे हैं, वो वैसे, वो आदमी पैरों में पड़ गया, है ना। बट जहाँ Ankita ने सोफे पे बैठे हुए कहा था विक्की विक्की अब ज्यादा हो रहा है, लगा के दूँगी तुझे जोर का, ये बात Ankita के केस में लोग सह गए, है ना। बट now what if ये बात Vicky bhaiya ने की होती, फिर क्या होता, फिर मोर्चे निकल जाते कि एक औरत के साथ क्या हो रहा है। और आज मैं फिर बोलूंगी Vicky bhaiya रेड फ्लैग हैं तो Ankita भी कम रेड फ्लैग नहीं है। आप एक और सीन देख लीजिए ना, जहाँ पे कह रही है Vicky I am sorry, Vicky I am sorry, Munna uh, uh, Vicky Vicky, मतलब सोचिए अगेन ये बात Vicky bhaiya ने बुरी नहीं मानी, ठीक है, शांति से वो ये बात को सह गए। पर अगर आप ध्यान से देखोगे तो यही बात अगर Vicky bhaiya कर देते कि कोई बात नहीं मंकू, कोई बात नहीं मेरी सन्नू, ओ ओ सॉरी सॉरी मंकू मंकू, तो उसके बाद जो ये करती फिर Vicky bhaiya के साथ लाते बरसती, जूते बरसते और पता नहीं हाथ भी बरसता है। Vicky bhaiya ने तो हर बार बड़े डिग्निफाइड तरीके से इस बात का जवाब दिया है कि हाँ भैया मैं यहाँ इनकी वजह से हूँ, I am thankful to her. पर कितनी बार ये सवाल उठेगा, हर टास्क में हर बार ये सवाल उठता है। अब यहीं पे अगर मंकू के लिए Vicky bhaiya बोलते हैं तो सारे बोलते हैं why are you saying this, एक पति का तो कर्तव्य होता है अपनी बीवी के लिए करना, तो फिर कहीं ना कहीं कोई ना कोई कर्तव्य तो बीवी का भी होता है। वो देखा जाए तो कहीं ना कहीं Ankita ने पूरा करा है by bringing him to Bigg Boss. तो I really want कि ना Vicky bhaiya भी ये बात उठाए कि भैया मैंने फाइनेंशियली तुम्हें हेल्प करा है, और ना ही मंकू ये बात उठाई या कोई और कि Vicky bhaiya आप इस घर में मंकू की वजह से हो। वैसे Vicky bhaiya अब इस घर में मंकू की वजह से नहीं है, क्योंकि Vicky bhaiya बाहर निकल चुके हैं। एंड मैं बोलूँगी मंकू के लिए बहुत तंग हो जाएगी सिचुएशन, because, uh, अगर साथ बाहर निकलते तो दोनों मिलके काफ़ी चीज़ें हैंडल कर सकते थे। होपफुली जो उनकी भाभी आई थी वो अपना you know एक ओपिनियन रखेंगी सामने, because वो बहुत ही न्यूट्रल थी, उन्हें बातों को संभालना आता है। क्योंकि अगर Vicky bhaiya इन्फ्लुएंस हो जाते हैं कि उनकी मम्मी या पापा कुछ कहते हैं तो it can be difficult for Ankita. And I hope कि Ankita के लिए और डिफिकल्टी ना बढ़े, because उनकी मेंटल हेल्थ ऑलरेडी बहुत सफ़र कर चुकी है इस घर में। And, uh, even though she has been very very rude with Mannara, वो मुझे नहीं पसंद आया, but I really wish and hope कि Ankita जब बाहर आए तो you know हर कोई सिचुएशन को संभाल ले। और Ankita और विक्की जो है वो बिग बॉस में जो हुआ वो यहीं छोड़ के आगे बढ़े। लास्ट में इतना ही कहूँगी कि जो क्वेश्चंस पुट अप हो रहे थे अगर उसी पैटर्न से चले जाए, उसी इन्फ्लुएंस, उसी बायसनेस से चला जाए तो Ankita के हाथ में ट्रॉफी आएगी, वरना अगर फेयर रह के देखा जाए तो you never know, because, uh, मैं आजकल देख रही थी तहलका जी जो है बाहर बहुत ज़्यादा वोटिंग कर रहे हैं, करवा रहे हैं अपने, uh, फैंस से, तो अरुण भैया भी जीत सकते हैं, मनारा ने एपी फिस का वो जीता वो भी जीत सकती है।
अंदर घर में वापस आया अभिषेक, वो भी जीत सकता है। और मुनव्वर की आर्मी के तो मैं इतने कमेंट्स हर रील पे देखती हूँ कि I do think कि इवन ही कैन विन. तो बड़ी बड़ी वो क्लोज कॉल है, बट लास्ट में जो मुझे लगता है अगर दो लोग कोई खड़े होंगे तो वो शायद मनारा और मुनव्वर है, एम एम। और अनफेयर गेम में ए ए खड़े हो सकते हैं, जिसमें से एक ए जीतेंगी, हमें पता है कौन। खैर आज के लिए इतना ही। अपना ओपिनियन रखना ना भूलिएगा with respect to the fact कि आपको कौन लगता है जीतेगा और क्या कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस फेयर थी, क्योंकि मेरे नज़रों में वो एक तरफा थी। आज के लिए इतना ही। Do not forget to like, share and subscribe to Aaj Ki Chaye। परी बच्चों को ठंड से बचाते रहिएगा, उन्हें खाना देते रहिएगा, भूलिएगा मत, ज़रूरतमंदों में गर्म कपड़े बांटिएगा, अगर नहीं बांटे हैं तो ज़रूर बांटिएगा। और आज ये पहली पॉडकास्ट होगी बड़े दिनों बाद जब मैं आखिर में ये नहीं बोलूँगी कि कल दिवाली मनानी है, कल दिवाली मनानी है, क्योंकि कल हम दिवाली मना चुके हैं। कल सच में दिवाली ही लग रही थी। चलिए हर साल अब दो दिवाली होगी, दुगनी खुशी और दुगनी भक्ति होगी। कहना पड़ेगा कि उनकी प्रतिमा जो है वो इतनी खूबसूरत है, उनकी आंखें बोलती हैं। बाल स्वरूप में कल रामलला घर आए, नहीं रामलला नहीं, कौशल्या के लाल घर आए। जी हाँ, दिल खुश हुआ और आत्मा तृप्त। आज के लिए इतना ही। जय सिया राम, राधे राधे, हरे कृष्णा, जय श्री राम।